हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करुणा निबंध के बारे में। तो ये निबंध आपको MP assistant professor के सिलेबस में दिया गया है। तो चलिए आज हम इसके बारे में ही बात करते हैं। देखिए, करुणा करुणा क्या होता है? दया। किसी भी आप करुणा यानी किसी के प्रति आप दया का जो भाव दिखाते हैं तो ये चीजें होती क्या है? माँ का अपने बच्चे के प्रति जो प्रेम होता है, दया की भाव या किसी और चीज को देख के आपके मन में जो भाव जागृत होता है, तो वही चीजें जो है करुणा के अंतर्गत आती है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के निबंधों की बात करूँ तो वो भाव एवं मनोविकार से संबंधित निबंध है। तो यहाँ उन्होंने इसी सब टॉपिक पे चर्चा की है कि करुणा होता क्या है, उसके अंतर्गत क्या क्या चीजें हैं, तो इन्हीं सब का व्याख्यान जो है इनके द्वारा किया गया है। तो इसके निबंधकार कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। ये किसमें संकलित है? तो चिंतामणि भाग एक में संकलित है। और करुणा निबंध किस प्रकार का निबंध है? तो ये मनोविकार संबंधी निबंध है। करुणा का आशय क्या है? करुणा का आखिर अर्थ क्या है? तो करुणा का आशय कमजोर व्यक्तियों या प्राणियों के प्रति उत्पन्न होने वाली उस भावना से है जो उनकी कमजोर स्थिति को समझने तथा उनके प्रति समानुभूतिक चिंता रखने से उत्पन्न होती है। वह भावना व्यक्ति को दुखी दुखी व्यक्ति की सहायता करने हेतु प्रेरित करती है। तो अगर कोई बच्चा आपको भूखा दिखाई देता है तो आपके मन में उसके प्रति क्या होगा? करुणा का भाव जागेगा कि ओह बच्चा भूखा है, या कोई आपके सामने रो रहा हो तो आपके मन में फिर से उसके प्रति क्या है? करुणा का भाव जागेगा। कोई घायल अवस्था में हो तो आपके, आपका उस व्यक्ति के प्रति क्या होगा? करुणा का भाव जागेगा। यानी कोई अगर परेशानी में है तो उसके प्रति जो आपके मन में जो भाव जागता है वो करुणा कहलाता है। ठीक है, तो बात करते हैं अब चिंतामणि, क्योंकि चिंतामणि में संकलित है तो चिंतामणि से भी कुछ बातें कर लेते हैं। तो चिंतामणि भाग एक के निवेदन में शुक्ल जी ने लिखा है, इस पुस्तक में मेरी अंतर यात्रा में पड़ने वाले कुछ प्रदेश है। यात्रा के लिए निकलती रहती है बुद्धि, पर हृदय को भी उसके साथ लेकर अपना रास्ता निकालती रही है। आचार्य शुक्ल जी का निबंध संग्रह चिंतामणि जो है वो चार भागों में प्रकाशित हुआ है। इनके चारों भागों के जो संपादक है वो निम्नलिखित है। तो चिंतामणि भाग एक, इसमें कितने निबंध है? तो सत्रह निबंध है और इसके संपादक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी। दूसरा है चिंतामणि भाग दो, इसमें तीन निबंध संकलित है और इसके संपादक है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी। अगला है चिंतामणि भाग तीन, इसमें इक्कीस निबंध संकलित है और इसके संपादक है नामवर सिंह जी और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। अगला है चिंतामणि भाग चार, जिसके, जिसमें सैंतालीस निबंध संकलित है और इसके संपादक है कुसुम चतुर्वेदी और ओम प्रकाश सिंह। प्रकाशन वर्ष है इसका दो हज़ार दो ईस्वी।
क्योंकि आपको यहाँ पे चिंतामणि भाग एक का निबंध दिया गया है तो इसमें कितने निबंध संकलित है कौन कौन से निबंध संकलित है, उन पे बात कर लेते हैं। तो भाव या मनोविकार, उत्साह, श्रद्धा और भक्ति और करुणा। तो यहाँ देख सकते हैं कि करुणा जो है चिंतामणि भाग एक का चौथा निबंध है। फिर इसके बाद जिसमें निबंध है वो है लज्जा और ग्लानि, लोभ और प्रीति, घृणा, ईर्ष्या, भय, क्रोध, कविता क्या है, मानस की धर्मभूमि, तुलसी का भक्ति मार्ग, भारत हिंदू हरिश्चंद्र। फिर है काव्य में लोकमंगल की साधना अवस्था, साधारणीकरण और व्यक्ति वैचित्रवाद, रसात्मक बोध के विविध रूप। तो ये सत्रह निबंध जो है इसमें संकलित है। अब चिंतामणि भाग दो में कौन कौन से निबंध संकलित है? तो इसमें काव्य में प्रकृति दृश्य, काव्य में रहस्यवाद और काव्य में अभिव्यंजनावाद। इसके बाद देखिए, इसके दो निबंध में कौन से है वो मैंने आप सभी को बता दिया। अब बात करते हैं इसके कुछ विशेष तथ्यों के बारे में। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का चिंतामणि भाग एक सर्वप्रथम विचार वीथी नाम से सन 1930 में प्रकाशित हुआ था। तो इस पे प्रश्न आ चुके हैं कितनी बारी? तो यहाँ मैंने इस चीज के लिए बताया सर्वप्रथम किस नाम से प्रकाशित हुआ था, विचार विधि। कविता क्या है निबंध सरस्वती पत्रिका में 1909 में प्रकाशित हुआ था। इनका सबसे पहला निबंध साहित्य शीर्षक से 1904 में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। इनको निबंध सम्राट के नाम से जाना जाता है शुक्ल जी को। चिंतामणि रचना के लिए इनको देव पुरस्कार प्राप्त हुआ था। ये हिंदी के कलात्मक निबंधों के जन्मदाता माने जाते हैं। चलिए बात करते हैं करुणा निबंध के बारे में। भाव मनोविकारों भाव मनोविकारों से संबंधित श्रेष्ठ ये मनोवैज्ञानिक निबंध है। करुणा के मनोवेग की उत्पत्ति, उसका विस्तार एवं सामाजिक जीवन की स्थिति और पुष्टि के लिए करुणा के प्रसार पर जोर दिया गया है। करुणा मनुष्य के हृदय में <clears throat> सात्विकता की ज्योति जगाने वाला मनोभाव श्रद्धा जैसे भावों की उत्पत्ति का प्रेरक तत्व है। निबंध में करुणा और शील, करुणा और सदाचार में संबंध स्थापित करते हुए करुणा और प्रेम, करुणा और न्याय, करुणा और श्रद्धा आदि मनोभावों के विभाजन रेखा का विवेचन किया गया है। तो आप देख सकते हैं इसमें किसके चीजों में संबंध स्थापित किया गया है, वो चीज यहाँ पे जरूरी हो जाता है। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, क्योंकि किसके भी संबंध स्थापित किया गया है और किसके चीजों का इसमें उल्लेख है वो आपको पता चल रहा है। चलिए अब इस निबंध का सार क्या है वो सारांश जान लेते हैं। तो करुणा निबंध भारतीय काव्यशास्त्र के रस के अंग पर आधारित है। तो रस जब आप पढ़ते हैं, रसों के आप प्रकार पढ़ते हैं, तो उसमें करुणा भी आप पढ़ते हैं, तो ये उसी करुणा पर आधारित है। लेखक ने बहुत सावधानी पूर्वक इस काव्यशास्त्रीय शब्द को जीवन से जोड़कर देखा है। लेखक छोटे छोटे बिंदुओं के माध्यम से अपनी बात को समझाने की कोशिश की है। सामान्यतः जब हम किसी बच्चे को रोते या विलाप करते देखते हैं तो हमारे अंदर करुणा का भाव उत्पन्न होता है। ठीक उसी तरह छोटे बच्चे भी दुख, पीड़ा या कष्ट को समझने लगता है तो <clears throat> उसे करुणा का ज्ञान कह सकते हैं।
यही कारण है कि जब माँ या अपने किसी सगे को कोई बालक रोते देखता है तो रोने लगता है। इसका मतलब यह हुआ कि संबंध, ज्ञान, करुणा, दया आदि के लिए ज़रूरी है। यहाँ पे क्या ज़रूरी है? संबंध ज़रूरी है, ठीक है? नेक्स्ट है, दुख की श्रेणी में करुणा का उल्टा क्रोध होता है कि अगर किसी को दुख है तो इसका उल्टा जो करुणा का जो उल्टा हो जाएगा यहाँ पे, वो क्रोध होगा। करुणा जिसके प्रति उत्पन्न होती है, हम उसकी भलाई चाहते हैं और क्रोध जिस पर उत्पन्न होता है उससे घृणा करते हैं। समझने की भाषा में आप इसे मनोविकार कह सकते हैं। तो अगर किसी के प्रति आपके मन में दुख है तो वहाँ पे क्या है, आप उसकी भलाई करना चाहेंगे। लेकिन अगर किसी के प्रति आपके मन में कोई क्रोध है तो वहाँ पे उससे आपको घृणा हो जाएगा। तो हर भाव का अलग अलग <clears throat> अंतर है। लोभ आनंद की श्रेणी में रखा जाता है। जैसे जहांगीर, पृथ्वीराज, रत्नसेन व अन्य सामंती लोग सुंदर स्त्रियों के लिए लड़ाई कर देते थे, लेकिन जीती हुई स्त्री को बहुत संभाल कर रखते थे। वे कहते हैं कि मनुष्य जो है एक सामाजिक प्राणी है। जब वह समाज में प्रवेश करता है, यानी सही गलत को समझने लगता है, वह दूसरों के दुख से दुखी और दूसरों के सुख से सुखी भी होने लगता है। ऐसी स्थिति में अपने अथवा पराये के अति दुख को देखकर दुखी होना करुणा के कारण ही संभव है। मनुष्य की सज्जनता इसी पर आधारित है कि उसमें कितनी आदमीयत बची है। सज्जनता या दुर्जनता आपके व्यवहार और संसर्ग पर निर्भर है। मनुष्य की पहली प्राथमिकता सुख की स्थापना है, जिसमें किसी का जी न दुखे, बल्कि बिना किसी के नुकसान किए जो अपने जीवन यापन करता है वही जीवन का असली सुख है। यानी कि कोई भी व्यक्ति नहीं चाहेगा कि दूसरे को दुखी पहुँचा के हम स्वयं सुखी रह सके। तो हर व्यक्ति यही चाहता है कि हम भी सुखी रहे, दूसरा भी सुखी रहे और हम कैसे दूसरे को भी नुकसान किसी बात से ना पहुँचे, वो भी अपने घर में <clears throat> चैन से रहे। तो यही भाव हमें करुणा दिखाता है। सच बोलना या बड़ों का सम्मान करना शील के अंतर्गत आता है। मनुष्य को शीलवान होना चाहिए, लेकिन कई बार ऐसी परिस्थितियाँ बन जाती है कि झूठ बोलना अनिवार्य हो जाता है। खुशामद को शील की श्रेणी में नहीं रखा जाता, जबकि अपने लाभ के लिए अक्सर लोग खुशामद करने लगते हैं। शिष्टाचार और खुशामद अलग अलग तथ्य है। तो यहाँ पे पहले कवि के द्वारा शील का तात्पर्य समझाया गया है कि शील क्या होता है। जब हम दूसरों का आदर सम्मान करते हैं तो वह शील के अंतर्गत आता है। लेकिन ये भी नहीं है कि हम दूसरों का आदर कर रहे हैं यानी कि उसका झूठा जो है हम खुशामद कर रहे हैं, उनकी हाँ में हाँ मिला रहे हैं, तो ये जो है वो शील की श्रेणी में नहीं आएगा।
तो यहाँ पे शिष्टाचार, शील का तात्पर्य क्या हो गया? शिष्टाचार। तो शिष्टाचार एक अलग चीज़ है और खुशामद जो है वो अलग चीज़ है। करुणा दूसरों के कष्ट को अपना कष्ट समझती है। तुलसीदास, कबीर, वाल्मीकि जैसे रचनाकारों ने करुणा को समझा है या उनके द्वारा जो हम करुणा को समझ सकते हैं कि उन्होंने कैसे दूसरे के दुख को अपना दुख समझा है, उनके भावों को अपना समझा है। <clears throat> वियोग में भी करुणा के भाव छिपे रहते हैं। अधिक लगाव से कई बार कोई व्यक्ति दूर चला जाता है तो उसकी चिंताएँ सताने लगती है। जैसे यशोदा का कृष्ण के प्रति चिंता, नायिका के प्रति के नायक के प्रति चिंता इत्यादि। तो जब भी आप <clears throat> वियोग किसी से अगर दूर हो जाए या हमारा कोई प्रिय हमसे कहीं दूर हो जाए तो हमें उसकी चिंता सताती है तो ये भाव भी करुणा के अंतर्गत आता है। <clears throat> राम का वन जाना, कृष्ण का मथुरा जाना, इष्ट की अनिष्ट की संभावना इस, उसमें संदेह डाल देती है। वह धुआँ देखकर सोचने लगती है कि मेरा प्रेमी तो कहीं नहीं जल रहा। मसलन घनिष्ठता, लगाव, प्रीति, मोह, वियोग आदि करुणा को उत्पन्न करने में मदद करता है। आचार्य शुक्ल जी ने लिखा है, सामाजिक जीवन की स्थिति और पुष्टि के लिए करुणा का प्रसार आवश्यक है। यह संसार हमारा कर्म क्षेत्र है। ऐसे में व्यक्ति की रक्षा और ध्यान व्यक्ति ही रख सकता है, लेकिन यह तभी संभव है जब आप पूरे पर समाज को जो है अपना परिवार समझेंगे। <clears throat> करुणा अपना बीज किसी आलंबन या पात्र में नहीं फेंकती, अर्थात यह ज़रूरी नहीं कि आप जिस पर करुणा दिखा रहे हैं वह आप पर भी करुणा दिखाए। अबला नारी को <clears throat> मार खाते देख आपके मन में उसके प्रति करुणा या मोह उत्पन्न होता है, लेकिन एक चोर जब पिटाई खाता है तो उसी अनुपात में करुणा उत्पन्न नहीं होता। मनुष्य की सजीवता उसके मनोवृत्ति, मनोवेग या प्रवृत्ति पर निर्भर करती है। करुणा उसे आगे बढ़ाने में मदद करती है। अतः किसी धार्मिक व्यक्ति के मन के विकारों या वेगों को मानना घोर पाखंड है, इससे बड़े बड़े अनर्थ किए जा सकते हैं। तो यहाँ उन्होंने करुणा भी अलग अलग चीजों में बताया है कि अगर कोई स्त्री अगर मार खा रही हो या उस पर अत्याचार हो रहा हो तो वहाँ जो आपके मन में करुणा उत्पन्न होगी कि ओ, उस स्त्री के साथ ये अत्याचार हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए, ये गलत है। लेकिन वहीं पे अगर कोई चोर पकड़ा जाए, उसकी पिटाई हो रही हो, तो आपके मन का जो भाव है वो बदल जाएगा। तो यही यहाँ पे कहा है। फिर है व्यक्ति के मनोवेग का होना ज़रूरी है। यदि मनोवेग ना हो तो स्मृति, अनुमान, ज्ञान होने के बाद भी वह जड़ है, क्योंकि करुणा जीवन के लिए ज़रूरी है और करुणा मनोवेग पर आधारित है। यह अलग बात है कि कुछ लोगों में मनोवेग तो होता है, लेकिन व्यवहारिक रूप में उसका प्रयोग देखने को कम मिलता है। जीवन में मनोवेग के लिए तीन चीजें ज़रूरी है: आवश्यकता, नियम और न्याय।
राजा हरिश्चंद्र और डोम की कथा से इस बात को समझा जा सकता है कि <clears throat> देखिए, राजा हरिश्चंद्र को किस प्रकार से जो है आ, सब कुछ उसका उन वो दान में दे देते हैं, उनके पास कुछ भी नहीं बचता और उन्हें एक डोम के यहाँ जो है रहना पड़ता है और वहाँ पे वो उस नियम का पालन करते हैं। तो ये जो कथा है वो आप सभी को पता है, यहाँ मैं कथा बढ़ा के लंबा नहीं करूँगी वीडियो को। तो यहाँ पे जो मनोवेग जो है जो जरूरी होता है, कहते हैं कि आवश्यकता और नियम और न्याय कि किस प्रकार से अपने मार्ग से वो डटे रहे चाहे जैसी भी परिस्थिति आई। न्याय, नियम और आवश्यकता को इस रूप में भी समझा जा सकता है। जैसे अपने ही बेटे की कफन को फाड़ कर देना नियम है, मैंने आपको कुछ पैसे दिए उसे समय से वापस करना न्याय है, और किसी बूढ़े नौकर को जो काम करने में अक्षम हो निकाल देना आवश्यकता है। तो यहाँ पर भी अलग-अलग उदाहरण के माध्यम से जो है शुक्ल जी ने समझाया है कि न्याय कहाँ है। तो न्याय के लिए उन्होंने क्या कहा है कि न्याय था कि बेटे के जो यानी जो राजा हरिश्चंद्र थे उनकी जो पत्नी थी तारा, <clears throat> जब वो जलाने के लिए वो उसमें जगह मांग रही थी शमशान घाट में, तो वो कह रहे थे कि नहीं मुझे तो कुछ कर आपको देना पड़ेगा, क्योंकि उस टाइम पे कर लगता था, टैक्स लगता था। तो कह रहे कुछ कर दोगे तभी मैं इसको जलाने दूँगा। तो उनके पास कुछ नहीं रहता उनकी पत्नी तारा के पास, तो वो अपना कफ, कपड़ा फाड़ के दे देती है। तो ये जो नियम था उन दोनों में से किसी ने नहीं तोड़ा, तो यहाँ इसको नियम बताया गया है। फिर यहाँ पे न्याय की बात की गई है, तो न्याय के लिए एक और उदाहरण दिया कि आपको किसी ने कुछ पैसे दिए, आपने उनको समय पर वापस कर दिए, तो ये भी एक न्याय की श्रेणी में आ गया। फिर उसके बाद कि जो बूढ़ा नौकर है वो काम करने में अक्षम है, वो काम नहीं कर सकता है, उसको अगर आपने निकाल दिया तो ये तो आवश्यकता है कि वो नहीं सक्षम था तो आपने निकाल दिया। तो यहाँ पे सारांश केवल इतना है कि मनुष्य जीवन के लिए करुणा जरूरी है ताकि आप आदमी को आदमी समझ सके। जब तक किसी के हृदय में करुणा ही नहीं होगा वो दूसरे के दुख को समझ ही नहीं सकता, तो इसलिए मनुष्य के लिए करुणा होना बहुत जरूरी है। भारतीय गरीब परिवार में करुणा खूब होता है, लेकिन समझदार लोग उन्हें आदमी मानने से भी इनकार कर देते हैं। जबकि आचार्य शुक्ल की स्थापना यह है कि दूसरे के दुख को भी समझना समझा जाए। लेकिन भारतीय समाज विश्वात्मा पर आधारित है, जहाँ सब कुछ गोल गोल है, अर्थात जो झूठ बोलता है वही आगे है, जो फरेबी है वही ताकतवर है। शेष जनता कारुणिक होकर भेड़ चाल में शामिल है। तब करुणा का मूल्य कैसे निर्धारित हो? तो यहाँ पे उन्होंने बताया कि लेकिन जो आज की दुनिया है वह दिखावे में एक झूठ में जी रही है, और वही फरेबी दुनिया जो है, फरेबी लोग जो है वही ताकतवर बने हुए हैं। तो ऐसे में जो लोग हैं वो कैसे इस करुणा के मूल्य को समझेंगे? तो यहाँ पर कबीर का भी कथन लिखा गया है कि सच कहे त मारन धावे, झूठ कहे झूठ जग पतियाए। कि अगर तुम सच कहोगे तो मार पड़ेगी और झूठ कहोगे तो जग उसको सच मान लेगा।
तो कबीर की कहावत भी हो सकता है पूछ ले, इसमें ये कहाँ पे कहा गया है। तो अब इसका मेन जो प्रतिपाद्य है या आशय क्या है तो इस बात पे देख सकते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के लेखन में लोक मंगल की स्थापना की बात जो है महत्वपूर्ण है। यह बात अलग है कि यह लोक मंगल का दायरा कितना बड़ा है। शास्त्र और लोक अलग अलग विषय है। आचार्य शुक्ल के अधिकतर निबंध शास्त्रीय लोक मंगल पर आधारित है। करुणा नामक निबंध भी एक ऐसा ही निबंध है जहाँ जीवन को करुणा से जोड़कर देखा गया है। करुणा का आधार दुख है और दुख मनुष्य के जीवन का अंग है। जीवन में करुणा का होना ज़रूरी है क्योंकि किसी के दुख से दुखी होकर मनुष्य का स्वभाव है। इस विषय में लेखक ने अबोध बालक से लेकर व्यक्ति बनने तक के जीवन के अनेक पड़ावों का जो है इसमें उल्लेख किया है। संबंध ज्ञान से लेकर सामाजिक और प्राकृतिक ज्ञान तक मनुष्य करुणा के माध्यम से सीख सकता है। करुणा निबंध में सिद्धांत और व्यवहार दोनों माध्यमों से समझाने की कोशिश की गई है। सिद्धांत के रूप में करुणा विश्वात्मा का रूप हो जाता है, जबकि व्यवहार में इसका मूल दुख में निहित है। आचार्य शुक्ल ने करुणा को मोह और आनंद के रूप में भी माना है। उनका मानना है कि करुणा एक मनोविकार है जो जीवन के लिए ज़रूरी है। वे अनेक मिथकों से जैसे हरिश्चंद्र, राम, कृष्ण आदि के माध्यम से जीवन की विसंगतियों के साथ जोड़कर मनुष्यता की बात करते हैं। जीवन की, जीवन में मनुष्य बने रहने के लिए करुणा ज़रूरी है, तभी हम किसी के दुख से दुखी होंगे। आचार्य शुक्ल का मानना है कि करुणा के विपरीत क्रोध है। क्रोध जीवन के लिए उचित नहीं, जबकि करुणा जो है जीवन के लिए आवश्यक है। मसलन आचार्य शुक्ल ने करुणा और मोह, करुणा और आनंद, करुणा और मनोवेग, करुणा और क्रोध इत्यादि माध्यमों से व्यक्ति और उसके संबंध को ज्ञान, व्यक्ति और प्रकृति, व्यक्ति और समाज, व्यक्ति और उसकी मनुष्यता को विविध संदोह और उदाहरणों के माध्यम से जो है उन्होंने समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे करुणा को किस किस संबंध में या किस किस परिप्रेक्ष्य में शुक्ल जी के द्वारा देखा गया है, इसी सब का उल्लेख जो है इसमें किया गया है। तो आपको ये कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करेगा। धन्यवाद।